हेलो दोस्तों and welcome back to another video. And आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप कैसे अपने फ्रेंड्स को अपने Localhost FiveM Server में इनवाइट कर सकते हो। ये वीडियो उनके लिए है कि जिनके पास कोई Hosting नहीं है या फिर वो अपने बस एक दो दोस्तों के साथ अपने सर्वर में खेलना चाहते हैं। सो ये वीडियो आप कंप्लीट देखना। सो इसके लिए हमें सबसे पहले आ जाना है अपने ब्राउजर पे एंड आपको आ जाना है इस वेबसाइट पे जो कि है play it dot G G. And इस पूरे मेथड में हम कोई Port Forwarding नहीं करने वाले, ना ही कोई Hosting परचेज करने वाले हैं। सो आपको बस इस वेबसाइट पे आ जाना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन के लिए आपको सबसे पहले अपना एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा एंड ये वेबसाइट बिल्कुल सेफ है। सो यहाँ पे आने के बाद आपको बस करना है क्रिएट अकाउंट एंड यहाँ पे आपको बस अपनी डिटेल्स ऐड करनी है जो कि मैं अभी कर देता हूँ आपके सामने। एंड ऐसे मेरा एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा एंड उसके बाद मैं रीडायरेक्ट हो जाऊँगा इनके पैनल पे। सो ये बोल रहा है मेरे को पासवर्ड सेव करने के लिए, तो मैं नहीं करूँगा। सो उसके बाद कुछ ऐसा आ जाएगा। अब यहाँ पे इस पेज पे आने के बाद आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। ये एप्लीकेशन आपके लिनक्स पे वर्क करेगी, आपके विंडोज़ पे, मैक ओएस पे, हर जगह वर्क करेगी। सो अगर आप लिनक्स पे होस्ट करते हो अपना, अ, सर्वर तो आप वहाँ पे भी इसके साथ वर्क कर सकते हो। सो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड इस एप्लीकेशन को अपने विंडोज़ के लिए डाउनलोड कर लेता हूँ कुछ यहाँ से। डाउनलोड होने के बाद इसने बोला कि वायरस डिटेक्टेड। सो हम क्या करते हैं, अपने फायरवॉल को थोड़ी देर के लिए डिसेबल कर देते हैं। इसमें कोई भी वायरस नहीं है, ये बिल्कुल सेफ एप्लीकेशन है। मैंने खुद इसको यूज़ किया काफ़ी टाइम एंड इसके अलावा काफ़ी सारे लोग भी इसको यूज़ कर रहे हैं एंड एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है। सो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम मैनेज करेंगे एंड यहाँ पे थोड़ी देर के लिए अपनी जो सिक्योरिटी है उसको मैं ऑफ कर दूंगा कुछ ऐसे। इसके बाद मैं फिर से इसको एक बार डाउनलोड कर लेता हूँ एंड इसको डाउनलोड करने के बाद मैं इसको रन करूँगा। उसके बाद हमें करना है नेक्स्ट, नेक्स्ट, इंस्टॉल एंड जैसे ही इंस्टॉल हो जाए उसके बाद आप अपने जो डिफेंडर है उसका आप वापस ऑन भी कर सकते हो। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा इंस्टॉल हो चुका है एंड मैं इसको कर देता हूँ फिनिश। एंड इसके बाद अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्लेट, सो ये यहाँ से रन हो जाएगा कुछ ऐसे। उसके बाद अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि visit the link to setup. तो मैं यहाँ पे इस लिंक को कॉपी कर लेता हूँ कुछ ऐसे एंड इसको यहाँ पे मैं अगर पेस्ट करता हूँ सो ये वर्क कर देगा मेरे लिए कुछ ऐसे। सो अब हमने क्या किया, हमने उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया, अपने पीसी में रन किया। रन करने के बाद क्या कहता है, उसको हमें कनेक्ट करना होता है इसके वेब पैनल से। एंड वेब पैनल से कनेक्ट करने के लिए मेरे को वो लिंक वहाँ से कॉपी करने के बाद मेरे को यहाँ पे पेस्ट करना पड़ा।
एंड उसके बाद ये सब कुछ ढंग से वर्क कर गया। सो आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये कनेक्ट हो चुका है एंड अब ये मेरे को कह रहा है क्रिएट टनल के लिए एंड अब हम करेंगे create tunnel. So tunnel create करने के लिए हम सबसे पहले आ जाएंगे इस पेज पे एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले अपना रीजन सेलेक्ट करना है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इनके काफ़ी सारे सर्वर्स हैं बट वो ज़्यादातर पेड है, जहाँ पे जिनके आगे प्रीमियम लिखा है एंड फ्री वाला बस एक ही है। एंड जो फ्री वाला है वो आपको कहीं भी आईपी अलॉट कर सकता है। सो उसका अगर आपको कोई इशू है तो आप प्रीमियम वाला भी परचेज कर सकते हो। सो यहाँ पे मैं फ्री वाले के साथ ही जाऊँगा एंड उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे टनल टाइप सेलेक्ट करूँगा। सो FiveM के लिए हमें बोथ वेज ओपन करना है, मतलब टीसीपी प्लस यूडीपी। इसके अलावा अगर आपको किसी और गेम के लिए करना है तो आप वो भी कर सकते हो, बट यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यूडीपी सेलेक्ट करूँगा। अब यहाँ पे मैं इसको एक बार अलाउ कर देता हूँ एंड वापस से मेरे को सिलेक्ट करना कुछ भी ये। एंड जैसे ही मैंने यूडीपी सिलेक्ट किया आप देख सकते हो कि मेरे को नीचे पोर्ट काउंट आ गया as well as local port आ गया। बट अब हमें क्या करना है, हमें यूडीपी नहीं टीसीपी प्लस यूडीपी करना है। इस वेबसाइट में कोई इशू है जिसकी वजह से आप अगर डायरेक्टली टीसीपी प्लस यूडीपी करते हो सो ये पेज आपके लिए ओपन नहीं होगा। तो इसी के लिए सबसे पहले आप यूडीपी या टीसीपी सिलेक्ट करो एंड उसके बाद इस ऑप्शन को चेंज कर लो टीसीपी प्लस यूडीपी में। I hope आप ये समझ चुके होंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, पोर्ट काउंट वन ही रहने देना है because हमें सिर्फ three zero one two zero port ही ओपन करना है। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, लोकल पोर्ट में अपना जो पोर्ट है वो ऐड करना है जो कि है three zero one two zero and यहाँ पे आपको ऐड टनल कर लेना है। सो, जैसे ही मैंने ऐड टनल किया, अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा, मेरे को एक आईपी एलोकेट करेगा एंड वहाँ से एक टनल क्रिएट कर देगा। सो, आप देख सकते हो कि ये जो मेरी लोकल आईपी है जो कि है मेरी लोकल आईपी कॉलन एंड यहाँ पे जो three zero one two zero हमारा जो पोर्ट है वहाँ से जो मेरा डेटा है वो जा रहा है इनके मुंबई सर्वर में एंड मुंबई सर्वर से डेटा जो जा रहा है वो जा रहा है इस शेयरेबल एड्रेस पे। सो, कोई भी अगर इस एड्रेस से मेरे सर्वर से कनेक्ट करता है सो वो कनेक्ट हो जाएगा आराम से। सो, ऐसा कुछ हमारे लिए ये दिखता है। सो, अब आपको क्या करना है, आपको जो ये वाला एड्रेस है ये अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। सो, अब मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि आपके फ्रेंड्स कनेक्ट कैसे करेंगे एंड आप कैसे कनेक्ट करोगे, because इसमें थोड़ा सा चेंज है। सो, अब सबसे पहले मैं अपना सर्वर ऑन कर लेता हूँ। उसके लिए मेरे को आना पड़ेगा यहाँ पे अपने फाइल एक्सप्लोरर पे एंड उसके बाद मेरे को ऑन करना है सर्वर। सर्वर ऑन करने के लिए मैं अपनी जो बैट फाइल है इसको ऑन कर दूंगा एंड यहाँ से मेरा जो सर्वर है वो ऑन हो जाएगा। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो सर्वर है वो ऑन हो चुका है। यहाँ पे सी एफ एक्स लिखा चुका है जिसका मतलब मेरा सर्वर ऑन है। अब मैं खुद से तो कनेक्ट कर सकता हूँ और मेरे को अगर कनेक्ट करना भी होगा तो मैं Localhost से कनेक्ट करूँगा, बट उससे पहले मैं आपको एक बार ये आईपी टेस्ट करके दिखा देता हूँ। सो मैं क्या करता हूँ, इस आईपी को कॉपी करता हूँ एंड इसको न्यू टैब पे पेस्ट कर देता हूँ।
एंड इसके बाद मेरे को एक रिफ्रेश करना है एंड आप देख सकते हो कि मेरा जो सर्वर है वो ऑन हो जाएगा यहाँ पे एंड मेरे को एक FiveM का पेज आ जाएगा कुछ ऐसे। तो आप देख सकते हो अगर ये पेज आ रहा है इसका मतलब हमारी जो port forwarding है वो हो चुकी है। तो अब मैं चेक करता हूँ अपने इस मेथड को, अपने किसी फ्रेंड को इनवाइट करता हूँ अपने सर्वर में, एज वेल एज मैं भी ज्वाइन कर लेता हूँ। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting जो है FiveM official hosting partner and इनकी हेल्प से आप अपना FiveM server host कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। तो मैं आ चुका हूँ अपने FiveM में एंड FiveM में आने के बाद आपको जब खुद कनेक्ट करना है तो आपको अपने Localhost से ही कनेक्ट करना है, because आपके लिए तो ये सब डायरेक्ट है बट किसी और के लिए उस आईपी से आना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, कनेक्ट Localhost. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं अपने FiveM server से तो ईजिली कनेक्ट हो चुका हूँ। तो यहाँ पे मैं कनेक्ट हो चुका हूँ अपने सर्वर से एंड मैं अपने सर्वर के अंदर आ चुका हूँ। एंड अब बारी है मेरे फ्रेंड को इनवाइट करने की। सो उसके लिए अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो अपने वापस ब्राउज़र पे आ जाऊँगा जो कि है ये, एंड मैं अपने फ्रेंड को एक आईपी शेयर करूँगा जो कि है ये वाली। आप देख सकते हो, आप ये आईपी शेयर कर दो या फिर आप ये डोमेन प्लस पोर्ट शेयर कर दो। सो मैं ये नीचे वाली जो आईपी है ये शेयर कर देता हूँ एंड मैं अपने फ्रेंड को बोलता हूँ कि वो मेरे सर्वर में एंटर करे। तो अब हम आ चुके हैं मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पे एंड यहाँ पे मैंने अपने एक फ्रेंड को इनवाइट किया था एंड ये वाली जो आईपी आप देख सकते हो स्क्रीन शेयर पे, इन्होंने वही पेस्ट करी है। एंड अब मैं इनको बोलता हूँ कनेक्ट करने को एंड अब हम देखते हैं कि क्या वो कनेक्ट हो पाते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा नाम आ चुका है यहाँ पे सर्वर का एंड जो मैंने क्रिएट किया था पिछली वीडियो में ये वही सब आया है। एंड आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे कनेक्ट हो चुके हैं। एंड अगर मैं आपको यहाँ पे सी एफ एक्स में दिखाऊं तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि ये इधर कनेक्ट हो चुके हैं एंड इनका जो नेम है एंड लाइसेंस है वो आ चुका है। एंड यहाँ पे जो इनके पिंग है वो भी बहुत कम होने वाली है because ये जो सर्वर है ये हमारा मुंबई सर्वर है। सो अब थोड़ा वेट करते हैं, जैसे ये कनेक्ट हो जाएंगे मैं आपको इनको इन गेम भी दिखाऊंगा। सो, अब आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे गेम के अंदर आ चुके हैं एंड ये घूम रहे हैं मेरे सामने। एंड अगर मैं कोई गाड़ी स्पॉन करूँ तो ये वो भी इनके लिए आएगी। अगर मैं आपको एक बार कुछ करके दिखा देता हूँ, एक्स एल एस, तो मैंने स्पॉन करी। अगर मैं आपको इनकी स्क्रीन में दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि गाड़ी वहीं के वहीं आ चुकी है। ये जो भी लैग हो रहा है ये स्क्रीन शेयर की वजह से हो रहा है, वरना बिल्कुल भी लैग नहीं है इस पूरे एक्सपीरियंस में। एंड ये सब हुआ है बिना port forwarding के एंड बिना Hosting के। सो आपको कैसी लगी ये वीडियो आप मेरे को बताना कमेंट्स में। एंड अगर आपको इसमें कोई भी इशू आता है, मतलब आपसे एक बारी में कनेक्ट नहीं होता, सो आप उस एप्लीकेशन को एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना, because कभी कभी वो वाला इशू भी आ जाता है। एंड उसके अलावा ये बिल्कुल वर्किंग मेथड है एंड आपने देख ही लिया ये कैसे सब कुछ वर्क करता है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM Server इनके गेम सर्वर Hosting में, या फिर आप बाय कर सकते हो VPS या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।